नमस्कार दोस्तों, मैं Bhupendra Mishra स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, हमारे छत्तीसगढ़ में पुलिस भर्ती प्रक्रिया का प्री का एग्जाम जो है वो संपन्न हुआ, उसका मार्क्स आ गए, किसको कितना कितना नंबर मिला है ये पता चला, लेकिन कौन मेंस देगा या नहीं देगा उसको अभी तक क्लियर नहीं किया गया है। आज के इस वीडियो में आप सभी को डाउट क्लियर कर दूंगा और साथ ही साथ जो मेंस का एग्जाम होना वाला है वो कैसा होगा, ऑब्जेक्टिव होगा या रिटर्न होगा वो भी बताऊंगा, सिलेबस क्या रहेगा उसके ऊपर भी चर्चा करेंगे, कौन-कौन एग्जाम देगा और कौन-कौन एग्जाम नहीं दे पाएगा उसके ऊपर भी चर्चा करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले तो मैं आप सभी को जो प्री का एग्जाम हुआ और उसका जो नंबर आया है, किसको कितना मिला है, इसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं। देखो, सबसे पहले आता है कटअप। कटअप के लिए मैंने जो बोला था वही हुआ है। मैंने कहा था सामान्य वर्ग के जो प्रतिभागी होंगे वो 55 प्रश्न से अगर ज़्यादा सही किए होंगे तभी वो सेलेक्ट होंगे, नहीं तो वो सेलेक्ट नहीं होंगे। लेकिन आप सभी को मोटिवेशन के नाम पर बहुत सारे लोगों ने कहा कि 40 नंबर 45 नंबर तक भी अगर आ जाए तो हो जाएगा, क्योंकि कोचिंग वाले यही चाहते हैं।
सब सेलेक्ट हो रहे हो, सब सेलेक्ट हो रहे हो, तुम लोगों को मैं रिजल्ट दिखाऊं तुम्हारा सबका, सब सेलेक्ट हो रहे हो।
और कोचिंग वाले यही हमेशा बोलते भी हैं,
सब सेलेक्ट हो रहे हो, सब सेलेक्ट हो रहे हो, तुम लोगों को मैं रिजल्ट दिखाऊं तुम्हारा सबका, सब सेलेक्ट हो रहे हो।
क्यों? क्योंकि इससे क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा, अब देखो साठ हज़ार बासठ हज़ार के आसपास तो लोग ही दिए हैं एग्जाम, और अगर जब तक नहीं कहा जाएगा कि सब सेलेक्ट हो रहे हैं, सब सेलेक्ट हो रहे हैं, तब तक कहाँ से लोग पढ़ने आएंगे। मेन मुद्दा ये होता है। देखो, मोटिवेशन अच्छी चीज़ है। मैं एक चीज़ बता रहा हूँ, दो तीन लोगों ने मुझे कॉल किया था, ठीक है। एक तो बहुत अच्छा अग्रसर थे ये पूरा का पूरा cg si का प्री का एग्जाम कंडक्ट कराने में, उन्होंने अपना, उनका नहीं निकल रहा है एक्चुअल में, लेकिन उन्होंने मुझे कॉल किया, बहुत सारी चीज़ों को अपना अप्स एंड डाउन्स बताया, तो मुझे उनके साथ सद्भावना है, ठीक है। जो नहीं निकाल पाए उनके साथ सद्भावना है हमारी, लेकिन ज़बरदस्ती बोलना कि नहीं भाई
सब सेलेक्ट हो रहे हो, सब सेलेक्ट हो रहे हो, तुम लोगों को मैं रिजल्ट दिखाऊं तुम्हारा सबका, सब सेलेक्ट हो रहे हो।
तेरा 25 भी अगर सही किया है तेरा हो जाएगा, तेरा 40 सही है तो भी हो जाएगा, 45 सही है तो भी हो जाएगा, तो कैटेगरी देखना पड़ता है। साथ ही साथ अगर कितना कटअप जाएगा इसको बताने के लिए कम से कम मैंने दस हज़ार लोगों तक अलग-अलग, देखो अलग-अलग ग्रुप होते हैं, ग्रुप में देखना पड़ता है किसने कितना मारा है, कितना कितना लोग क्या बोलते हैं, जो अलग-अलग जो हायर लोग हैं वो कितना तक बोल रहे हैं, उन सभी को बताने के बाद फिर कटअप बताया जाता है। तो मैंने कटअप बताने में थोड़ा सा समय लिया था, ठीक है। ये नहीं कि मैं तुरंत ही बोल दिया कि 45 के ऊपर जो भी जनरल वाले होंगे उनका सिलेक्शन हो जाएगा, नहीं होगा ना। पचपन, पचपन के ऊपर, मतलब मैं ये बोल रहा हूँ सात हज़ार तक जो जनरल लड़के, मैं लड़के की बात कर रहा हूँ, ठीक है, जो जनरल लड़के हैं जो सात हज़ार के ऊपर रैंक है उनका निकल जाएगा। सात हज़ार से अगर बात करें सात हज़ार आठ सौ तक ठीक है, वहाँ तक एक सौ बासठ नंबर के आसपास दिखा रहा है, 7800 कुछ रैंक तक, तो एक सौ बासठ रैंक मतलब क्या है, उसने ये भी लिखा था कि 20 गुना तक अगर मान लो उस नंबर पर भी हो रहे हैं, ठीक है, उस पर्टिकुलर एक ही नंबर है जिस पर, जैसे कि आप सभी मेरिट लिस्ट को देखोगे ना, बहुत सारे लोगों का ऐसे सिलेक्शन हुआ है, तो हो सकता है 7800 तक के जो लड़के होंगे वो भी सिलेक्शन में आ जाए, ठीक है। अब ये पूरा का पूरा यहाँ पर लोग अनुमान ही लगा सकते हैं, 7000 से लेकर के 7800 तक जो भी जनरल लड़के होंगे वो सिलेक्शन ले लेंगे। लेकिन इसमें फिर पुलिस विभाग के जो पहले से कर्मचारी हैं उनके लिए अलग छूट है, तो ये सारे चीज़ों का अलग-अलग जाएगा, ठीक है। ये जो अलग-अलग विशेषज्ञ हैं उनसे आप सभी देख सकते हो। जनरल का बता रहा हूँ, 7000 से लेकर के 7800 तक जितने लोग हैं उसके ऊपर के रैंक वाले, वो सब का सब मेंस का तैयारी शुरू कर सकते हो। उसके ऊपर भी मैं एक कंडीशन डाल रहा हूँ भाई। कंडीशन क्या है, छत्तीसगढ़ में अगर 50% के आरक्षण पर रिजल्ट निकलता है तब ये होगा। अगर मान लो 76% आरक्षण के हिसाब से निकला, जो कि पॉसिबल नहीं है, मतलब बहुत ही कम चांसेस है, 5% का चांस है कि 76% आरक्षण हमारे छत्तीसगढ़ में लागू हो जाएगा और उसके आधार पर ये पुलिस भर्ती प्रक्रिया संपन्न होगा। लेकिन ये भी एकदम फैक्ट है, जब तक आरक्षण का मसला क्लियर नहीं होगा ये जो मेंस का एग्जाम है वो शुरुआत नहीं होगा, ठीक है। तो इतना समझो कि जो हम, मैं 50% के आधार पर बता रहा हूं, जो 7800 के ऊपर, मतलब एक सौ बासठ दशमलव कुछ कुछ जो भी नंबर है उसके ऊपर जितने लोग हैं उन सबका सिलेक्शन मेंस लिखने के लिए तो हो जाएगा, ठीक है, इतना है। बाकी कोचिंग वाले तो हमेशा यही बोलेंगे,
सब सेलेक्ट हो रहे हो, सब सेलेक्ट हो रहे हो, तुम लोगों को मैं रिजल्ट दिखाऊं तुम्हारा सबका, सब सेलेक्ट हो रहे हो।
क्यों? क्योंकि उनको अपना कोचिंग चलाना है, ठीक है। अब दूसरा टॉपिक आते हैं कि आखिर जो मेंस होगा, ठीक है, वो रिटर्न लिखित में होना है कि ऑब्जेक्टिव होगा। तो पहले साल का क्वेश्चन पेपर आप सभी को दिख रहा होगा प्रीवियस ईयर का, जो जब जब एसआई का भर्ती हुआ है उसमें ऑब्जेक्टिव ही हुआ है मेंस। तो इतना देखिए, इसमें जो लैंग्वेज का पेपर होगा वो बस ऑब्जेक्टिव प्लस लिखने वाला दोनों रहेगा, बाकी सारे के सारे जो पेपर हैं वो आपके ऑब्जेक्टिव ही होंगे। और एक चीज, उसमें भी माइनस मार्किंग नहीं रहेगा। अगर किस्मत रहा तो उसमें भी आप जो भी लगाओगे वो अगर सही सही लगा तो आपका और चांसेस बनता है। फिलहाल आपको बहुत अच्छे से पढ़ाई करना है, ठीक है। अपने को आज नहीं तो कल मेंस का एग्जाम होगा ही होगा, तो अच्छे से पढ़ाई करो भाई, अच्छे से। और जो जो लोग इसमें आ रहे हो वही उनको बोल रहा हूँ, ये नहीं कि ज़बरदस्ती सब के सब लोग तैयारी करो, क्योंकि दूसरा एग्जाम और आएगा हमारे छत्तीसगढ़ में, ठीक है, उसका तैयारी करो। छत्तीसगढ़ में अगर कोई भर्ती नहीं आ रहा है तो आप सेंट्रल लेवल के एग्जाम का तैयारी करो, पढ़ते रहो, पढ़ाई कभी बेकार नहीं जाता, पढ़ाई काम आता है, ठीक है। हमेशा हर वीडियो में यही बोलता हूँ। लेकिन ज़बरदस्ती ये नहीं कि हाँ तुम्हारा एस आई में हो जाएगा। अब 40 प्लस सही किए हो, 45 प्लस सही किए हो, जनरल की बात कर रहा हूँ मैं, और बोलूँगा कि नहीं आपका एस आई में हो जाएगा, तो फिर मैं आपको बुद्धू बना रहा हूँ, अपना कोचिंग चलाने के लिए सोच रहा हूँ, ठीक है।
वो नहीं बोल रहा हूँ मैं। सात हज़ार से सात हज़ार आठ सौ के ऊपर जितने जनरल लड़के हैं उनका है, ठीक है। बाकी लोग इसी के आधार पर अपना देख सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं अगला टॉपिक जो है कि वो क्या-क्या सब्जेक्ट्स हैं और कितने कितने नंबर के रहेंगे। ये पूरा का पूरा आपको राजपत्र के हिसाब से मैं बता दे रहा हूं, ठीक है। और साथ ही साथ उसके बाद मैं आपको प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चन पेपर आया था उसमें कैसे लिया था उसके ऊपर भी बताऊंगा, ठीक है। देखिए ये राजपत्र के हिसाब से है, आपको बगल में स्क्रीन के राजपत्र भी दिख रहा होगा। टोटल पांच पेपर होना है, लेकिन ये पांच पेपर सभी के लिए नहीं होगा। तीन पेपर जो है सबके लिए है, कॉमन है। हिंदी और इंग्लिश दक्षता परीक्षा जो कि 200 नंबर का होगा और अवधि इसमें दो घंटा लिखा हुआ है, जिसमें हिंदी का वेटेज ज़्यादा है। हिंदी जो है वो 125 नंबर का होगा और जो इंग्लिश है वो आपका 75 नंबर का होगा। तो इतना समझिए, हिंदी पर अच्छे से फोकस करो, हिंदी इजी भी रहता है, ठीक है। दूसरा है सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन, मतलब ये जीएस की बात कर रहे हैं, ये भी 200 नंबर का होगा और इसका अवधि राजपत्र में देखोगे तो तीन घंटा लिखा हुआ है, लेकिन मैं आपको जो क्वेश्चन पेपर बताऊंगा जो पिछले साल हुआ है उसमें दो घंटा ही समय दिया हुआ है, ठीक है। तो हम लोग ये मान के चलेंगे कि दो घंटे का ही एग्जाम होगा, राजपत्र में भले तीन घंटा लिखा हुआ है। यह परीक्षा भी सभी अभ्यर्थियों के लिए अनिवार्य होगा, जो भी पद भरे हो उन सबके लिए। एप्टीट्यूड टेस्ट ये भी आपका 200 अंकों का होगा और इसका अवधि भी दो घंटा ही है, ठीक है। और ये परीक्षा भी सभी अभ्यर्थियों के लिए अनिवार्य होगा। तो इतना है कि अपने को हिंदी, इंग्लिश, जीएस और मैथ्स, मैथ्स एप्टीट्यूड है वो मैथ्स में ही आ जाएगा, उस पर पूरा का पूरा फोकस करना है, ठीक है। अब दो और है विज्ञान, जिसके अंतर्गत गणित, भौतिक और रसायन को रखा गया है, बायो इसमें नहीं है, ये माइंड में रखना। ये 200 नंबर का होगा और इसकी अवधि भी दो घंटे की होगी और यह परीक्षा केवल ऐसे अभ्यर्थियों के लिए अनिवार्य होगी जो अनुसूची तीन में यथा जो निर्दिष्ट है, जैसे रेडियो है, अंगुल चिन्ह है या प्रश्नाधीन दस्तावेज, उसके लिए अगर कोई है तो उनका विज्ञान का एग्जाम होगा, ठीक है। और कंप्यूटर विज्ञान की भी परीक्षा है, वो अगर कोई कंप्यूटर का जो उप निरीक्षक का है उसका है या तो साइबर क्राइम का है, उसमें अगर आता है तब के लिए है, ठीक है। तो ये है मेनली ज़्यादातर लोगों का तीन एग्जाम होगा। पहला पेपर होगा लैंग्वेज का जिसमें हिंदी इंग्लिश है, दूसरा पेपर जो है वो आपका जीएस है और तीसरा पेपर जो है वो आपका एप्टीट्यूड है। अब मैं आप सभी को जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर है उसके हिसाब से बताता हूँ, ठीक है। और एक चीज़, अगर आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना होगा तो हमारा जो ये जो वीडियो देख रहे हो इसके नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा टेलीग्राम का, उसमें जाकर के जुड़ जाना। साथ ही साथ हमारा जो ऐप है Bhupendra Mishra, उसको भी इंस्टॉल कर लेना, वहां भी ये पेपर आपको मिल जाएगा। और बहुत जल्द आप सभी के लिए कुछ फ्री क्लासेस भी हमारे यूट्यूब चैनल में देखने को मिलेंगे, तो हमारा जो यूट्यूब चैनल है उसको भी सब्सक्राइब कर लेना भाई, क्योंकि एकदम ऑथेंटिक न्यूज़ देते हैं और मोटिवेशन के नाम पर सही चीज़ों को दिया जाता है, ठीक है। चलिए तो आगे देखते हैं प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर को।
देखिए, जो आपका हिंदी का जो पेपर है, मतलब जो लैंग्वेज का पेपर है, इसमें क्या है, इस प्रश्न पुस्तिका में प, जो पचासी वस्तुनिष्ठ प्रश्न है और तीन जो है आपका वर्णनात्मक प्रश्न दिए गए हैं। मतलब ये है कि इसमें आपको किसी में निबंध लिखना है, किसी में लेटर लिखना है, ये आपको उसके लिए अलग से एक वो दे देंगे उन लोग उत्तर पुस्तिका, और जिसमें आपको लिखना रहेगा, ठीक है। तो जो लैंग्वेज है वो आपका कंबाइंड है, उसमें आपका क्या है, ऑब्जेक्टिव भी है जो कोई ओ एम आर शीट में आपको भरना है और साथ ही साथ लिखना भी है, ठीक है। तो ये दोनों का दोनों चीज़ आपको इसमें मिलेगा। अगर उसके बाद देख सकते हो पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर है, जैसे च वर्ग की ध्वनि किस वर्ग में आती है, तो हम मेरा जो ट्रिक वाला वीडियो देखे होंगे ए टी एम दो वाला, तो तालु है, ये सब कोई जानते हैं, ठीक है। तो ऐसा करके है पूरा का पूरा हिंदी भी हमारे चैनल में हो सकता है कुछ दिन में फ्री में आपको मिल जाए पूरा का पूरा। तो ये आपको लैंग्वेज का बताया, इसमें दोनों प्रकार का मिलेगा, क्या चीज़ है वो आपका लिखना भी है साथ ही साथ ऑब्जेक्टिव भी है, ठीक है। अब अगला पेपर आप सभी को बताता हूँ जीएस का। जो जीएस का प्रश्न है वो आप सभी का पूरा का पूरा जो है वो ऑब्जेक्टिव ही होगा, उसमें आपको कुछ भी लिखना नहीं है, ठीक है। ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर देख सकते हो, इसमें स्पष्ट रूप से लिखा भी हुआ है, ओ एम आर शीट को में ही देना है, लैंग्वेज का भी वैसे था, ओ एम आर शीट में ही देना था, बस कुछ टॉपिक्स को क्या किया गया था, अलग किया गया था, ठीक है। तो ये वीडियो यहीं तक था। और एक चीज़, हमेशा हमारा जो चैनल है वो ऑथेंटिक न्यूज़ देना देता है, ठीक है। ये नहीं कि कुछ भी चीज़ को बता देना है, हमेशा ऑथेंटिक देते हैं और साथ ही साथ एग्ज़ाम ओरिएंटेड चीज़ों को ही पढ़ाते हैं, ठीक है। तो अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल Bhupendra Mishra को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो यहीं तक था, वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू.